ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मकर यानी कि CAPRICORN के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वीडियो है जून 2024 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा जून का महीना मकर के लिए? मेरा मासिक राशिफल जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में कुछ विशेष उपाय भी बताता हूँ, जिसके करने से मक, आ, महीने की सकारात्मकता में वृद्धि होती है, नकारात्मकता में कमी आती है। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। टेक्निकली अगर आपकी लग्न राशि मकर है, चंद्र राशि मकर है, अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। आपके ऊपर है आपको कहाँ से ज़्यादा सटीकता बैठती है। व्यक्तिगत तौर पे हमेशा मैं बोलता आया हूँ कि लग्न राशि से ज़्यादा सटीकता या ज़्यादा रिलेटेबल आपको आपके लिए सही बैठेगा अगर आप लग्न राशि से देखते हैं। अगर आपको नहीं पता लग्न राशि, आपको चंद्र राशि पता है, मकर है आपकी, तो भी अवश्य इस राशिफल को ऑब्जर्व कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं, शुरू करते हैं सामान्य विश्लेषण के साथ। सबसे पहले लग्न भाव को देखेंगे। लग्न पर गुरु देव की दृष्टि रहेगी, केतु का प्रभाव रहेगा दृष्टि द्वारा। अब गुरु देव के साथ यानी कि देवगुरु बृहस्पति के साथ बुध भी है, सूर्य भी है, शुक्र भी है। ये महीने के ऑलमोस्ट मध्य भाग तक ग्रह रहेंगे, तो इनका प्रभाव भी लग्न पर पड़ेगा इनडायरेक्टली, क्योंकि गुरु देख रहे हैं और ये सारे ग्रह देवगुरु बृहस्पति के साथ हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है गुरु और शुक्र की युति 12 तारीख तक रहेगी, शुक्र उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे। तो धन धन कारक है ये, क्यों? क्योंकि गुरु अपने आप में धन का स्वरूप है, शुक्र भी अपने आप में धन के कारक होते हैं और शुक्र आपके योग कारक हैं। तो 12 तारीख तक धन प्राप्ति के बहुत अच्छे योग हैं। बुध आपके भाग्येश हैं, यानी कि भाग्य का भी भरपूर साथ मिलेगा। और सूर्य भी यहाँ पर है जो अष्टमेश है, तो यहाँ पर सूर्य का प्रभाव है और शुक्र का प्रभाव, यानी कि अचानक से धन की प्राप्ति भी आपके लिए हो सकती है। महीना अच्छा है धन प्राप्ति के लिए, स्पेशली जो आधा भाग होगा। उसके बाद चीज़ें थोड़ी सी बदलेंगी, क्योंकि इस महीने एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ हो रही है, वो है शनिदेव का वक्री होना। शनि महाराज उनतीस तारीख को वक्री हो जाएंगे, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून। आ, लेकिन कोई भी ग्रह एकदम वक्री नहीं होता। कोई भी ग्रह जब वक्री होता है ना, तो वो सूर्य से एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे होता है, डिग्री पे होता है। तीन आउटर प्लैनेट्स हैं, यानी कि मार्स, जुपिटर और शनि यानी कि सैटर्न, जो सूर्य से एक पर्टिकुलर दूरी पर जाकर वक्री होते हैं। जो इनर प्लैनेट्स होते हैं यानी कि बुध और शुक्र, इनका जो डिग्रीज होता है वो थोड़ा सा अलग होता है, और जो मंगल मंगल शनि और बृहस्पति, इनका डिग्री अलग होता है। तो कोई भी ग्रह वक्री एक दिन में नहीं होता, उसकी स्पीड पहले कम होती है। तो उनतीस तारीख को शनि वक्री हो रहे हैं, लेकिन उनकी स्पीड पूरे महीने ही कम रहेगी। अब यहाँ पर क्या है कि वो आपके लग्नेश हैं, इसलिए जीवन में थोड़ी सी मंदता आ जाएगी, यानी कि चीज़ें स्लो डाउन होना शुरू हो जाएगी। जब शनि वक्री होंगे तो चीज़ें थोड़ी सी बदलेंगी, लेकिन क्योंकि कोई भी वक्री ग्रह स्ट्रांग होता है तो आपके लग्न के स्वामी स्ट्रांग हो जाएंगे, लेकिन फिर भी एक स्टेगनेशन, एक ठहराव, मंदता, ये आपको इस पूरे महीने में देखने को मिलेगी। केतु भी अब लग्न भाव को आपके देख ही रहे हैं बहुत लंबे अरसे से। अब क्योंकि गुरु का प्रभाव भी आ गया तो ये एक पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा। अकेले केतु कभी कभी बहुत डिटैच कर देते हैं या फिर बहुत ग्लूमी सा कर देते हैं, व्यक्ति थोड़ा सा नेगेटिव हो जाता है या डिटैच बहुत आराम से हो जाता है। अब गुरु की दृष्टि भी आ गई जो बारहवें घर के स्वामी है, जो भोग का भी है, यानी कि अब थोड़ी सी क्लैरिटी आएगी कि हाँ जीवन में कुछ प्राप्त करना है, आगे बढ़ना है। आ, इस महीने का जो पहला राशि परिवर्तन होगा वो पहले ही तारीख को हो जाएगा। मंगल आपके चौथे भाव में आ जाएंगे। अब आपके लग्न के स्वामी यानी कि शनि से मंगल के कोई बहुत खास संबंध नहीं है, लेकिन मंगल का चौथे घर में आना अपनी ही राशि में अच्छा है, क्योंकि ये रोचक नाम का पंच महापुरुष योग भी बनाएंगे, राजयोग भी बनाएंगे। और यहाँ से क्योंकि ये दसवें घर को देख रहे हैं, ग्यारहवें घर को देख रहे हैं, ये अपने आप में अच्छा है। आ, मंगल आपके लिए कुछ खुद ग्यारहवें भाव के स्वामी यानी कि धन प्राप्ति के उच्चतम योग बनाते हैं, क्योंकि लाभ स्थान है, धन कमाने का भाव है। और मंगल सप्तम भाव को भी देखेंगे तो बिजनेस के लिए भी अच्छा यहाँ पे प्रभाव डालेंगे, लेकिन ये मंगल की नीच की राशि है, मैरिड लाइफ पर थोड़ा सा बुरा प्रभाव आ सकता है, उसकी हम चर्चा करेंगे। एक प्रॉब्लम होती है कि मंगल जब चौथे भाव में आते हैं तो दिग्बल उनका समाप्त हो जाता है, इसलिए तो जो लोग अपने कार्य क्षेत्र में बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं उनको अथॉरिटी अपनी आजमाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। अदरवाइज मंगल का चौथे घर में आना अच्छा होता है। बुरा इसका क्या प्रभाव हो सकता है? माता जी की सेहत पर प्रभाव पड़ सकता है और घर में मरम्मत अचानक से बहुत कोई बड़े स्तर पर करानी पड़ सकती है, यानी कि मरम्मत आदि पर खर्चा बड़ा हो सकता है। मंगल पर शनिदेव की दृष्टि भी है, ये कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव दोनों होती है। इसका अच्छा प्रभाव ये हो सकता है कि प्रॉपर्टी खरीदने में मदद मिलेगी, वाहन खरीदने में मदद मिलेगी। बुरा क्या हो सकता है? माता जी की सेहत अचानक से बहुत बिगड़ सकती है। अगर ऑलरेडी आप, अच्छा, इसमें घर में भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, घर में संबंध बिगड़ सकते हैं। तो माता जी की सेहत अगर ऑलरेडी खराब चल रही थी तो उनका बहुत ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे चौथा भाव आपका पापकर्तरी में भी है, चौथे भाव में मंगल है, एक साइड राहु है, एक साइड सूर्य होंगे, तो ये एक प्रकार से पापकर्तरी योग भी महीने के मध्य भाग तक बन जाता है। तो माता जी की सेहत, घर के माहौल, इन सब चीज़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान ध्यान देना है आपको। और अगर आप वाहन चलाते हैं तो भी थोड़ा केयरफुल रहेगा, क्योंकि मंगल का चौथे भाव में आना थोड़ा सा वाहन दुर्घटना के योग भी बना देता है। इन सब चीज़ों पर अवश्य आपको बहुत विचार करना पड़ेगा, ध्यान देना पड़ेगा। आ, इस महीने 12 से 15 तारीख के बीच में बहुत सारे ग्रहों का परिवर्तन होगा। बुध भी यहाँ पे आ जाएंगे 14 तारीख को, शुक्र 12 तारीख को और सूर्य 15 तारीख को। अब छठे भाव में इतने सारे ग्रह मिश्रित प्रभाव देते हैं। सूर्य का यहाँ पे होना अपने लेवल पर अच्छा होता है, बुध का भी यहाँ पे होना अच्छा होता है। बुध विपरीत राजयोग बनाएंगे, सूर्य विपरीत राजयोग बनाएंगे, ये बहुत श्रेष्ठ है। लीगल कार्य हो, कोई अटका हुआ कार्य हो, पैसा हो, एडमिनिस्ट्रेटिव कार्य हो, कार्य क्षेत्र हो, हर चीज़ पर इसका अच्छा प्रभाव रहेगा। लेकिन शुक्र का थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव छठे घर में होता है। यहाँ ऑफिस पॉलिटिक्स बढ़ती है क्योंकि ये करियर का एक भाव बन जाता है। और महीने के मध्य भाग से पहले धन कमाने में कोई ज़्यादा संघर्ष नहीं होगा। प्रॉब्लम थोड़ी सी आएगी महीने के मध्य भाग के बाद, जब शुक्र आपके छठे भाव में चले जाएंगे, क्योंकि उसके बाद धन प्राप्ति थोड़ी मुश्किल हो जाती है। असंभव नहीं होती लेकिन थोड़ा सा, क्योंकि शुक्र कहना लग्जरीज है, शुक्र ऐशो आराम है, ईजनेस ऑफ लाइफ है। जब वो छठे भाव में चले जाते हैं, मैंने कई बार बोला भी है कि छठा भाव एक ऐसा भाव है जहाँ पे शुक्र सबसे ज़्यादा अनकंफर्टेबल होते हैं, क्योंकि सौम्य अति सौम्य ग्रह है। तो छठे भाव में शुक्र जैसा ग्रह बहुत अच्छा प्रभाव नहीं देता। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान ज़्यादा देना पड़ेगा। राहु आपके तीसरे भाव में बने रहेंगे लंबे अरसे तक, और राहु नई नई चेष्टाएं, नई नई इच्छाएं जागृत करेंगे और उनको पूर्ण करने की भी क्षमता आपके अंदर होगी। तो महीना ठीक ठाक है, बस जो मैंने चीज़ें कही ध्यान दीजिएगा। वाणी पर बहुत कंट्रोल करना है, क्योंकि शनि वाणी के भाव में ही वक्री हो रहे हैं, मंद हो जाएंगे, तो बोलेंगे कुछ और, उसका अर्थ कुछ और निकलेगा। और इतने सारे ग्रह क्योंकि शनि से त्रिकोण में होंगे, तो ये भी कहीं ना कहीं बता रहा है कि आपके जीवन में आ, कई चीज़ें अटकना शुरू हो जाएंगी। तो अपने हर कार्य को बहुत प्लान्ड वे में आगे बढ़ाइएगा। विशेष प्रेडिक्शंस, ये महीना कुछ सीखने का है, ज्ञान प्राप्ति का है, सरकारी कार्य पूर्ण करने का है, अटके हुए कार्य पूर्ण करने का है, और इसके साथ ही अपनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी और अपनी फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूर्ण करने का है। लेकिन अपने घर में आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। आपके घर में माहौल बहुत बार बिगड़ सकता है, तो उसका ध्यान देना पड़ेगा। कोई भी ऐसी सिचुएशन उत्पन्न होती है तो उसको बहुत जल्दी सुलझा लीजिएगा, अदरवाइज संबंध बिगड़ते आज के टाइम में देर नहीं लगती है। सुनने की क्षमता बढ़ाइएगा, थोड़ा सा हंसी हंसी मजाक का माहौल रखिएगा, और इसके साथ ही अपने सपनों पर भी एक नज़र रखिएगा। कभी कभी होता है कि थोड़ा सा टाइम अच्छा नहीं चलता तो व्यक्ति व्यक्ति अपने सपने भूल जाता है और जीवन नीरस सा हो जाता है। ऐसा इस महीने भी हो सकता है, तो अपने सपनों पर अवश्य कार्य कीजिएगा। ठीक है, कभी कभी सपने जल्दी पूरे हो जाते हैं, कभी कभी टाइम लगता है, लेकिन अगर अगर आपके पास एटलीस्ट कोई सपना है, कोई इच्छा है, कोई एम है, तो ही व्यक्ति वो इंस्पायर अपने आप में सेल्फ इंस्पायर्ड होता है और आगे बढ़ता है। तो इन सब चीज़ों पर कार्य कीजिएगा। महीना बुरा तो नहीं है, बस थोड़ा सा मंदता दिख रही है, उस चीज़ पर काम कीजिएगा। चलते हैं करियर की तरफ। करियर के लिए महीना मिश्रित सा है। एक बात मान के चलेगा कि ये महीना ऑफिस पॉलिटिक्स बहुत तंग करने वाली है, शुरू से ही दिख जाएगा इसका प्रभाव। दसवां भाव करियर का होता है और दसवें भाव पर मंगल की दृष्टि रहेगी पूरे महीने ही, शुरू से ही, क्योंकि मंगल आ जाएंगे, और लाभ स्थान पर भी मंगल की दृष्टि है। पैसा आदि कमाने के लिए अच्छा एक महीना है, कोई डाउट नहीं है। अगर एक्स्ट्रा पैसे कमाने की अपॉर्चुनिटी आती है, लेकिन अब हो क्या क्या रहा है, शनि यहाँ पर वक्री हो जाएंगे, मंद हो जाएंगे पहले ही, मंद तो पहले ही हो जाएंगे, वक्री महीने के अंत में होंगे, और ये अर्थ त्रिकोण है तो करियर से इसका संबंध होता है। दूसरा शनि लग्न लग्नेश है, तो इसमें क्या होता है, इसका इसका प्रभाव क्या होता है कि आपके तो करियर में स्लो डाउन आ जाएगा, आपके काम अटकेंगे, आपके अपने अंदर एक लेथार्जी सी आ जाएगी। दूसरा मंगल दिग्बल पूरा उनका खत्म सा हो गया, तो आपकी जो एक अथॉरिटी है कार्यक्षेत्र में वो नहीं रहेगी, आपको खुद सेल्फ डाउट रहेगा, आपके ऑर्डर्स पर क्वेश्चन किया जाएगा। स्पेशली जो लोग बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं, जिनके नीचे लोग होते हैं, जो जिनको ऑर्डर देते देते हैं, दे सकते हैं, वहाँ पर प्रॉब्लम आएगी। और महीने के मध्य भाग तक दसवें से अष्टम में बहुत सारे ग्रह होंगे, जो ये बता रहा है कि बहुत अनिश्चितता कार्यक्षेत्र में रहेगी। बारह से पंद्रह के बीच में यहाँ पर तीन ग्रह आ जाएंगे, शुक्र बारह को, बुध चौदह को और सूर्य पंद्रह को। इसके बाद चीज़ें थोड़ी सी बेटर होंगी, लेकिन ऑफिस पॉलिटिक्स तो पूरा ही बरकरार रहेगा। कलीग्स के द्वारा बहुत प्रॉब्लम होगी। शनि क्योंकि जैसे मैंने कहा वक्र हो रहे हैं, तो आपकी डिसीजन मेकिंग भी थोड़ी सी खराब रहेगी। और इसके साथ ही क्योंकि सूर्य छठे भाव में आ रहे हैं, जो कि वैसे अच्छा होता है, लेकिन आपके खिलाफ जलन की भावना लोगों के अंदर बहुत रहेगी। तो ये महीना मिश्रित सा है। जैसा मैंने कहा, मंदता, चीज़ें पोस्टपोन होंगी, ऑफिस पॉलिटिक्स और कलीग्स, इन सब के द्वारा आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करी जाएंगी। विशेष प्रेडिक्शंस, डिले बहुत दिख ही रहा है, उस पर काम कीजिएगा। छोटी छोटी गलतियां होंगी लेकिन उसका परिणाम बहुत बड़ा होगा नेगेटिव वे में। जो लोग सरकारी जॉब करते हैं बहुत संभल कर रहिएगा, क्योंकि आपके साथ ऑफिस पॉलिटिक्स होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। या फिर जो लोग इवन प्राइवेट सेक्टर में भी है, लेकिन सरकारी जॉब जो लोग करते हैं उनको ज़्यादा थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा। षड्यंत्र रचा जाएगा आपके खिलाफ। अगर आप बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं तो भी बहुत ज़्यादा संभल कर रहिएगा। कार्य पूर्ण होते होते अटकेंगे, 99% पे कहीं आपके कार्य अटकेंगे और आप बहुत ओवर थिंकिंग करेंगे। तो कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा नेगेटिव महीना है, बहुत केयरफुल आपको यहाँ पर रहना पड़ेगा। चलते हैं बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए ओवरऑल महीना ठीक है। आ, महीने के मध्य भाग के बाद चीज़ें थोड़ी बदलेंगी। आ, सप्तम भाव बिजनेस का होता है और सप्तम पर मंगल की दृष्टि होगी, जो लाभेश हैं और एक केंद्र के स्वामी हैं, तो बिजनेस आगे बढ़ेगा। प्रॉब्लम पुनः शनि मंद हो जाएंगे, तो क्योंकि लग्नेश है और सप्तम से अष्टम में है, यानी कि चीज़ें थोड़ी सी स्लो रहेंगी। आपका कार्य आएगा, बनेगा, आपके पास आ, काम आएगा, लेकिन हर चीज़ में एक मंदता रहेगी। एक दिन का काम सात दिन में होगा, एक दिन का काम दस दिन में होगा। पेमेंट्स अटकेंगी, कार्य में थोड़ा सा अटकाव आएंगे, मशीनरी की प्रॉब्लम आ सकती है, मैन पावर की प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ा बहुत झेलने को इस महीने मिलेंगी। सप्तम से ग्यारहवें में बहुत सारे ग्रह रहेंगे महीने के मध्य भाग तक मान लीजिए, तो यहाँ पे बड़े मात्रा में लाभ हो सकता है, अचानक से नए नए काम बन सकते हैं। आ, लेकिन प्रॉब्लम थोड़ा सा आना शुरू, प्रॉब्लम तो नहीं है लेकिन क्योंकि छठे भाव में जो सप्तम से बारहवां है वहाँ पे बहुत सारे ग्रह यानी कि तीन ग्रह आ जाएंगे। बारह को शुक्र, चौदह को बुध, सूर्य पंद्रह को, तो बहुत खर्चा बढ़ना शुरू हो जाएगा आपके बिजनेस में। अचानक से महीने के मध्य भाग के बाद खर्चा बढ़ेगा और उसके कारण थोड़े से बुरे प्रभाव पड़ सकते हैं आपके बिजनेस में, क्योंकि ऑब्वियसली जब खर्चा बढ़ता है तो व्यक्ति परेशान होता है।
और यहाँ पे ऐसा ही होगा कि ऐसे खर्चे आ जाएंगे जिसके लिए आप तैयार नहीं थे, क्योंकि शनि का प्रभाव लग्न द्वारा आ रहा है, क्योंकि लग्नेश और मंगल का प्रभाव सप्तम पर है। अगर आपके बिजनेस में मशीनरी, मैन पावर, इनकी बड़ी मात्रा पे इनका उपयोग होता है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आपके लिए ज़्यादा रहेगी, क्योंकि दोनों ही चीज़ों में दिक्कत आने वाली है इस महीने। विशेष प्रेडिक्शन, का बिजनेस आगे अवश्य बढ़ेगा लेकिन मंदता रहेगी, इसलिए स्टेबिलिटी पर काम कीजिएगा कि आपकी तरफ से अगर कॉन्टिन्यूटी में प्रॉब्लम आई तो दिक्कत और बढ़ेगी। इसके साथ ही अपने आप को इन्वॉल्व रखिएगा बिजनेस में, हर चीज़ पर अपनी नज़र रखिएगा, किसी अपने बिजनेस को फॉर ग्रांटेड मत लीजिएगा। अगर आपके एम्प्लॉयज़ भी हैं तो उन पर भी हमेशा नज़र रखिएगा। अगर बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं तो उसकी प्लानिंग के लिए महीना अच्छा है, लेकिन एग्जीक्यूट मत कीजिएगा, यानी कि पैसा मत लगाइएगा। ये है कि इस महीने में बहुत बड़े बड़े काम आपको मिल सकते हैं, लेकिन एक मंदता का दौर पूरे महीने आपको देखने को मिलेगा, आ, क्योंकि शनि मंद पूरे महीने रहेंगे, उनकी स्पीड बहुत स्लो हो जाएगी। वक्री होंगे तो चीज़ें बदलेंगी, लेकिन क्योंकि उनतीस तारीख को वक्री हो रहे हैं तब तक एक स्लोनेस आपको पूरे महीने में देखने को मिलेगी। है इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की तरफ। आ, महीने का इनकम की बात करें तो महीने का जो मध्य भाग तक का समय है वो पैसा कमाने के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद पैसों में थोड़ा सा रुकावट आ जाएगी, धन कमाने की जो स्पीड है कम हो जाएगी, थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। मध्य भाग तक पैसा कमाने के लिए अवसर बहुत अच्छे हैं। इन्वेस्टमेंट की बात करें, शुरुआती दस दिन ठीक ठाक हैं, बल्कि अच्छे ही हैं। बीच के दस दिन में जल्दबाजी बहुत रहेगी, उसके कारण नुकसान हो सकता है। अंतिम दस दिन भी ठीक है। खर्चों की बात करें, बढ़ेंगे और मध्य भाग के बाद बढ़ेंगे, क्योंकि जैसा मैं बताते आ रहा हूँ कि छठे भाव में तीन ग्रह आ जाएंगे, शुक्र, बुध और सूर्य। शुक्र बारह, बुध चौदह, सूर्य पंद्रह, और ये सारे मिलकर बारहवें घर को देखेंगे, यानी कि खर्चे अचानक से आपके बढ़ना शुरू हो जाएंगे। किन किन चीज़ों पर खर्चे होंगे? सरकारी कार्यों पे बहुत खर्चे होंगे। अचानक से छोटी मोटी यात्राएं बढ़ जाएंगी, यहाँ पे जाना वहाँ पे जाना, उसके कारण खर्चे होंगे। अगर आपके घर में कोई पेट है उन पर खर्चा होगा। इन्वेस्टमेंट पे भी थोड़े से खर्चे करते हुए दिख रहे हैं। आ, इसके साथ ही आ, ऐसा लग रहा है कि कोई आ, कपड़े आदि या फिर गारमेंट्स आदि या फिर आ, जो भी साज सज्जा का सामान है वो अचानक से लेना पड़ेगा, उस पर भी थोड़ा सा खर्चा आपका ज़्यादा हो सकता है। और अगर आपके घर में कोई वृद्ध सदस्य हैं तो उनकी सेहत पर थोड़ा सा बड़ा खर्चा इस महीने हो सकता है। चलते हैं रिलेशनशिप की तरफ। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से स्टार्ट करेंगे। बहुत अच्छा महीना तो नहीं है, बल्कि डेस्परेशन के कारण आप बनती बनती बात को ख़राब कर सकते हैं। महीने के एकदम अंत में कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, इसलिए थोड़ा सा जल्दबाजी से बचिएगा। और अगर कुछ लगता भी है कि यहाँ डायरेक्टली इनडायरेक्टली बात हो सकती है तो संयम के साथ आगे बढ़ना है। नए रिलेशनशिप की संभावना बहुत ज़्यादा इस महीने नहीं है। बात करते हैं उनकी जो रिलेशनशिप में ऑलरेडी है। देखिए, पहले तो पंचम भाव रिलेशनशिप का होता है, शुक्र बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब यहाँ पर पंचम भाव में बहुत सारे ग्रह हैं जिसमें से सूर्य रिलेशनशिप के लिए अच्छा प्रभाव नहीं देते। और प्रॉब्लम यह है कि इस पूरे ऑलमोस्ट महीने शुक्र सूर्य के साथ रहेंगे। शुक्र क्योंकि आपके पंचमेश भी हैं तो प्रबलता और बढ़ जाती है कि रिलेशनशिप पर क्या प्रभाव रहेगा, और केतु का प्रभाव भी यहाँ पर रहेगा, तो कंफ्यूजन वाला महीना ज़्यादा रहेगा, स्पेशली मध्य भाग तक। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद लड़ाई झगड़े शुरू होंगे। आप देखेंगे कि शुरुआती हाफ जो महीना है वहाँ पे कंफ्यूजन, मिसकम्युनिकेशन ये ज़्यादा रहेगा। फिर जैसे ही मध्य भाग आए, जब यहाँ पे आपके शुक्र जो रिलेशनशिप के भी कारक हैं, प्यार मोहब्बत के कारक हैं, रोमांस इंटीमेसी के कारक हैं, वो भी आपके छठे भाव में आ जाएंगे। मैं हमेशा कहता हूँ कि छठा भाव एक ऐसा है जो शुक्र के लिए अच्छा नहीं है। बुध भी यहाँ पे आ जाएंगे चौदह तारीख को और सूर्य भी यहाँ पे आ जाएंगे पंद्रह को। तो बहुत लड़ाई झगड़े महीने के मध्य भाग के बाद आप दोनों के बीच में बढ़ जाएंगे। तो ये महीना थोड़ा मिश्रित सा ही दिख रहा है। एक दूसरे को समझने में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस महीने आने वाली है। विशेष प्रेडिक्शंस, अचानक से बहुत चीज़ें होंगी जिसका बुरा प्रभाव पड़ेगा, एक दूसरे पर ट्रस्ट कम रहेगा, दूसरे लोगों का इन्वॉल्वमेंट बहुत तंग करेगा, और इसके साथ ही एक डिसकंटेंटमेंट बहुत दिख रही है कि शायद ये व्यक्ति सही नहीं है। कई बार दिल टूटेगा आपका, एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होगी। देखिए रिलेशनशिप कहना आसान होता है कि एक्सपेक्टेशन मत रखिए किसी से। आ, जो व्यक्ति नहीं रखता किसी से एक्सपेक्टेशन, मेरे हिसाब से आज के टाइम में, या जिसकी एक्सपेक्टेशन बहुत कम है, वो सबसे सुखी व्यक्ति है। लेकिन एक नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी है कि अगर आप किसी के साथ रह रहे हैं, रिलेशनशिप में हैं, मैरिड है, इवन दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, एक एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है। यहाँ पे यही है कि आपकी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होगी अपने पार्टनर से, अपने रिलेशनशिप से, और उसी के कारण एक वैक्यूम, एक डिसकंटेंटमेंट आपके रिलेशनशिप में बन जाएगा। तो थोड़ा सा मिश्रित ही महीना दिख रहा है रिलेशनशिप के लिए। हैं वैवाहिक जीवन की तरफ। वैवाहिक जीवन के लिए भी बहुत स्पेशल महीना नहीं है। सबसे पहले तो सप्तम से अष्टम में शनि है, बहुत टाइम से है और अभी करीबन दस महीने और रहेंगे, लेकिन वो वक्री हो जाएंगे, यानी कि एक दूरियां आनी शुरू हो जाएंगी वैवाहिक जीवन में। इमोशनल डिटैचमेंट होता है इस टाइम पे, और मंगल का प्रभाव भी है सप्तम पर, यानी कि झगड़े भी होंगे, और ये मंगल दोष भी है। खैर चौथे घर का मंगल दोष बहुत स्ट्रांग नहीं होता, लेकिन सप्तम पर प्रभाव है। और सप्तम में राशि कौन सी है, एक ही ग्रह कई प्रकार के परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनाता है। यही मंगल आपको बिजनेस में लाभ दिलाएंगे क्योंकि सप्तम भाव बिजनेस का होता है, लेकिन यही मंगल जब सप्तम को देखेंगे वैवाहिक जीवन में बुरा प्रभाव देंगे, क्योंकि उनकी नीच की राशि है, यानी कि लड़ाई झगड़े तू तू मैं मैं बहस होगी तो एकदम निच, निचले स्तर पर जाकर होगी, और इसी कारण से वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स रहेंगी। हाँ, ये हो सकता है कि इस महीने आपके पति या पत्नी का पैसा बहुत बढ़े, क्योंकि सप्तम भाव से ग्यारहवें में बहुत सारे ग्रह हैं, लेकिन जैसे ही उनका आगमन आपके छठे भाव में होना शुरू हो जाएगा, बारह से पंद्रह तारीख के बीच में ये तीन ग्रह, बारह को शुक्र, बुध चौदह, सूर्य पंद्रह, आपके छठे भाव में आ जाएंगे, जो सप्तम से बारहवां है, यानी कि अचानक से प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएंगी वैवाहिक जीवन में।
लड़ाई झगड़े और बढ़ेंगे। इवन जिनके वैवाहिक जीवन में बहुत प्रॉब्लम चल रही थी, छठे भाव में इतने ग्रह आ गए, जो छठा भाव होता है लीगैलिटी का, और बुध का यहाँ पे होना यानी कि चीज़ें एकदम एस्केलेट हो सकती हैं डाइवोर्स की तरफ। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। स्पेशल प्रेडिक्शन देखिए, ऐसा भी दिख रहा है कि प्रॉब्लम्स तो चल रही है हमारी लाइफ में ऑलरेडी, लेकिन षड्यंत्र भी बहुत हो रहे हैं। दोनों के ही जो घर वाले हैं ना, या इवन दोस्त, वो चीज़ों को और बढ़ा रहे हैं, और ऐसा होता भी है। एक तो आग लगती है, उसमें घी डालने वालों की कमी आज के टाइम में नहीं होती। तो इसलिए जो भी वैवाहिक जीवन वाले लोग होते हैं, मैं जब भी कंसल्टेशन करता हूँ, मैं उनको बोलता हूँ कि अपने दोनों की कम्युनिकेशन स्ट्रांग रखिए। हाँ, रिश्ते तो बनाने ही पड़ते हैं, रखने ही पड़ते हैं, सोशल है हम लोग, लेकिन अपने दोनों की कम्युनिकेशन खराब नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पे यही लग रहा है कि एक वो जगह मिल गई है लोगों को जो आपके खिलाफ एक दूसरे के कान भर रहे हैं। गाइडेंस की आवश्यकता दिख रही है, बहुत ग्लानि भी रहेगी, इग्नोरेंस भी रहेगी, दोनों ही एक दूसरे को इग्नोर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हो सकता है कि महीने के एकदम अंत में आके चीज़ें थोड़ी सी ठीक हो जाएं। तो जहाँ पे भी एक मौका मिलता है कि चलो ठीक है, कुछ पॉजिटिव हुआ और आप वैवाहिक जीवन को ठीक कर सकते हैं, तो उस मौके का अवश्य लाभ उठाइएगा इस महीने। बहुत श्रेष्ठ महीना तो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा। स्टूडेंट्स की तरफ, जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक ठाक महीना है। एग्जाम से शुरू करते हैं, शुरुआती दस दिन बहुत अच्छे हैं, बीच के दस दिन ठीक है, लेकिन लेकिन यहाँ पर ओवर कॉन्फिडेंस दिख रहा है, और अंतिम दस दिन तो बहुत ही शुभ है। ओवरऑल बात करें स्टूडेंट्स की तो महीना अच्छा है। पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है तो यहाँ पे बहुत सारे ग्रह रहेंगे, जिसमें से शुक्र हैं जो योग कारक हैं, बुध हैं जो स्टडी के कारक हैं, गुरु हैं जो भाग्य के कारक हैं, सूर्य हैं जो अष्टमेश यानी कि जो रिसर्च बेस्ड स्टडीज करते हैं उनके लिए भी महीना अच्छा है। और इसमें से तीन ग्रह बारह से पंद्रह के बीच में छठे भाव में चले जाएंगे, जिसमें से एक होंगे शुक्र बारह को, बुध चौदह को, सूर्य पंद्रह को। तो ये साफ बता रहा है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी महीना बहुत अच्छा है। मंगल अपनी ही राशि के होंगे, मंगल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ग्रह होते हैं, और क्योंकि वो पंचम से छठे भाव को देख रहे होंगे तो पूरा महीना कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपका अगर कोई पढ़ता है तो आपके लिए अच्छा टाइम रहेगा। तो ये महीना स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है। ओवर कॉन्फिडेंस, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, ये ऐसी चीज़ें हैं जो तंग करेंगी। विशेष प्रेडिक्शन, महीना आगे लेकर जाएगा, आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे, बहुत कुछ नया करने का अवसर मिलेगा। जो स्टूडेंट जॉब ढूंढ रहे थे, पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे थे, उनको भी अच्छा मौका मिलेगा, कम्युनिकेशन बेटर होगा, एक बैलेंस भी आ सकता है। बस ध्यान क्या देना है, ओवर कॉन्फिडेंस, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, इन सब चीज़ों पर ध्यान दे दीजिएगा। यह सेहत की तरफ, सेहत के लिए महीना मिश्रित सा है। प्रॉब्लम्स आना शुरू होंगी मध्य भाग के बाद, जब बहुत सारे तीन ग्रह आपके छठे भाव में आ जाएंगे और बारहवें घर को भी देखेंगे, आ, उसके बाद ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहेंगी। क्या क्या दिक्कत परेशानी इस महीने ज़्यादा तंग करेंगी? नसों के रोग, आंखों के रोग, दांतों के रोग, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स बहुत तंग करने वाली है। बाहर का खाना कम कर दीजिएगा या भूल जाइएगा। और इसके साथ ही स्लीपिंग डिसऑर्डर्स ढंग से नींद ना आना, और जिनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, और हाँ सबसे ज़्यादा ध्यान उनको देना है जिनको कोई भी हार्ट का छोटा मोटा इशू है, उनके लिए दिक्कत परेशानी इस महीने ज़्यादा रहेगी। शुरुआती दस दिन में पुनः बताऊंगा, खाने पर बहुत ध्यान दीजिएगा, इन्फेक्शंस हो सकते हैं, चेस्ट की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। बीच के दस दिन में हार्ट प्रॉब्लम जिनको है ध्यान दीजिएगा, बीपी बढ़ सकता है, लीवर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है, नसों के रोग तंग कर सकते हैं। अंतिम दस दिन में दांतों आंखों के रोग, हार्मोनल डिसऑर्डर, ग्रंथियों के रोग, स्किन इन्फेक्शन और ओवरऑल इन्फेक्शन का डर ज़्यादा रहेगा। उपाय की बात कर लेते हैं। ये उपाय किसी भी दिन कर सकते हैं, जब भी वीडियो देखिए उसके अगले दिन कर सकते हैं। मंदिर में जाकर तिल के तेल और सरसों के तेल का दान करके आइएगा। शिव मंदिर में आकर आपको शिवलिंग का दूध से अभिषेक करना है और शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। और इसके साथ ही आपको शनि मंदिर में भी आ, काली उड़द का दान करना है और गौशाला में भी कुछ ना कुछ दक्षिणा देनी है। ये उपाय कर लेंगे तो पूरा महीना आपके लिए अच्छा जाएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।